जय शनिदेव। मकर राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, बात करेंगे आज के राशिफल के बारे में। आज शनिवार 24 अगस्त का दिन आपके लिए क्या लेकर के आया है, तो आइए राशिफल जानने से पहले आज के पंचांग के बारे में जान लेते हैं। आज रवि आज शनिवार 24 अगस्त 2024, भाद्रपद कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय पाँच बज के पचपन मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त छः बज के इक्यावन मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन मेष राशि में गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि मेष होगी। बात करेंगे आज के शुभ मुहूर्तों की, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के सत्ताईस मिनट से लेकर सुबह पाँच बज के ग्यारह मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के संतावन मिनट से बारह बज के उनचास मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा दो बज के बत्तीस मिनट से लेकर शाम तीन बज के चौबीस मिनट तक। आज के दिन अमृत काल का समय रहेगा ग्यारह बज के छब्बीस मिनट सुबह से लेकर बारह बज के पचपन मिनट दोपहर बाद तक। आज रवि योग बना है छः बज के पाँच मिनट शाम से लेकर 25 अगस्त को पाँच बज के छप्पन मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा नौ बज के नौ मिनट सुबह से लेकर दस बज के छियालीस मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती। अब बात करते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो मकर राशि के दोस्तों, आज आप काफ़ी ऊर्जावान रहेंगे। आज पारिवारिक जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं। जीवन साथी के साथ बाजार में खरीदारी करनी पड़ सकती है। जो लोग इस राशि के ठेकेदार हैं उन्हें आज उधार दिया गया पैसा वापस मिल सकता है। टूर एंड ट्रेवल से जुड़े लोगों का भाग्य आज उनके साथ रहने वाला है। आज आपकी लगन और मेहनत पर लोगों की नज़र पड़ेगी और आज इससे आपको कुछ आर्थिक लाभ भी मिल सकता है। स्कूल प्रोजेक्ट पर युवाओं को कुछ राय की आवश्यकता हो सकती है। अपने प्रिय की अनुपस्थिति में आप पूरी तरह से खालीपन महसूस कर सकते हैं। मकर राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। आज आपको महत्वपूर्ण कार्यों पर ध्यान देने की जरूरत है, नहीं तो कोई अपना ही नुकसान कर सकता है। ऑफिस में आज अपना पक्ष जरूर रखें, उम्मीदें उड़ान भर सकती हैं। यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू करने की सोच रहे हैं तो पिता के आशीर्वाद से शुरुआत करें, आपका काम सफल हो सकता है। अपनी नकारात्मक भावनाओं और प्रवृत्तियों पर नियंत्रण रखें। अपनी रूढ़िवादी सोच और पुराने विचार आपकी प्रगति में बाधक बन सकते हैं, इसकी दिशा बदल सकते हैं और आपके रास्ते में कई बाधाएं भी खड़ी कर सकते हैं। माता-पिता की मदद से आप आर्थिक संकट से बाहर निकलने के बारे में सोच सकते हैं। आज का दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। आज आपका पूरा दिन यात्रा में व्यतीत होगा। यात्रा आपके लिए फलदायी रहने वाली है। आधिकारिक बैठक के दौरान किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात होगी जो आपको भविष्य में कोई बड़ा लाभ दे सकता है। घर में बड़े भाई से अनबन या बातचीत हो सकती है। बेहतर होगा ज़्यादा बात करने से बचें। मीडिया क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन अच्छा है। अधिकारी किसी काम के लिए आपकी तारीफ कर सकते हैं।
मकर राशि के दोस्तों, आपकी ऊर्जा का स्तर आज बहुत ऊंचा रहेगा। आपको कमीशन, लाभांश या रॉयल्टी के माध्यम से धन लाभ होने की संभावना बन रही है। कोई भी चतुर काम करने से बचें। मन की शांति के लिए ऐसी गतिविधियों से दूरी बनाकर रखें जो आपके मन के काम के दबाव के बावजूद आपको अच्छा ना लगे। साथ ही आज का दिन खुशियां लेकर आया है। आज आपका व्यक्तित्व बहुत ही शानदार रहेगा, जो आपके विरोधियों के सामने पहाड़ की तरह खड़ा नजर आएगा। कारोबार में आ रही समस्याओं के समाधान में आपको सहकर्मियों का हर प्रकार से सहयोग मिलेगा। इस राशि के छात्रों को आज जीवन के महत्वपूर्ण लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करने की जरूरत है। मकर राशि के दोस्तों, आज के दिन बुजुर्गों को अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की जरूरत होगी। दिन चढ़ने के साथ ही आर्थिक रूप से सुधार देखने को मिलेगा। आपका गर्मजोशी भरा व्यवहार घर का माहौल बहुत अच्छा बनाकर रखेगा। साथ ही जब आप लोगों के साथ होंगे तो आपकी खुशबू फूलों की तरह फैल जाएगी। आप महसूस करेंगे कि प्रेम आग की लपटों में मिला हुआ है। साथ ही कार्य क्षेत्र में हर कोई आपकी बात गंभीरता से सुनेगा और ध्यान भी देगा। अपने जबरदस्त आत्मविश्वास का फायदा उठाएं, वहां से बाहर निकलें और कुछ नए संपर्क और दोस्त बनाने का प्रयास भी करें। आज का दिन बहुत अच्छा है। आज आप व्यापार में जो भी काम शुरू करेंगे वह समय से पहले पूरा हो जाएगा। इस राशि के शादीशुदा लोगों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा। अचानक विवाह का शुभ समाचार मिलने का योग भी बना हुआ है। तो मकर राशि के दोस्तों, यह था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय शनिदेव।